चंडिगर शिमला नैशनल हाइवे 5 बुद्वर शाम से बंध है यहाँ पर पैदल चलने तक का रास्ता नहीं बचा है हाइवे कब तक सुचारू होगा इस बारे में प्रशासन भी अभी तक कुछ कहने को तयार नहीं है लेकिन अब लोगों के सबर का बांध तूट गया है लोग जान जोखिम में डाल कर चक्की मोड के धहे हिस्से को पार करना शुरू कर चुके हैं इसका एक वीडियो भी सोचल मीडिया पर वाइरल हो रहा है इसमें लोग धहे हिस्से से पहाडी पर चड़ कर दूसरी ओर जा रहे हैं मंजर इतना खतरनाक है कि यदि इन लोगों की रास्ता पार करते समय पहाडी से भूस खलन हो जाता तो इनकी जान भी जा सकती थी यहाँ पर पहाडी से लगातार भूस खलन हो रहा है प्रुशासन की ओर से भी इस रास्ते को बंद किया गया है लेकिन स्थानी लोग जान ज जोखिम में डाल कर निकल रहे हैं एस्पी सोलन गौरव सिंग ने कहा कि कुछ देर के लिए पुलिस करमचारी परवाणों की तरफ ड्यूटी पर गए थे तो ऐसे में एक बस चक्की मोड के पास पहुँच गई और इसमें कुछ मजदूर लोग थे जिन्नोंने पैदल ही पहा भी जा सकती है हिमाचल और देश दुनिया से जुड़ी हर बड़ी अपडेट के लिए बने रहिए EWN 24 News चॉइस ओफ हिमाचल के साथ